नमस्कार, एक भार फिर सॉटर थे आपका वेशन पर, बोड़ा सरीट हुआ है, मैस की स्टुडिजी देने में, लेकिन इसके पीछी भी रीजन था, क्योंकि मैं वेट करा था, आंसर की का, आंसर की आ गया है, तो फिर मैंने अनलाइस किया है, व्यूटल के कुछ वी देखें किस पैटर्न के कोश्ट आ रहा है, और उस हिसाब से पैटर्न के कुछटन किया है, बहुत इंपॉर्टन इस्टीजी है, व्यूटल को पूरा देखना, और इसमें में रहे चीज़ आँवा कि आपको पैक्टर्शों कहां से करनी है, चले, स्बसे पहले है, सबसे पहले मैस क तो हमारा एक्जाम देती थी, तब के समय में questions ऐसे आते थे, statement type थे, specially 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, यह जो questions थे, यह जो questions थे, यह जो questions थे, यह सारे वैसे type questions थे, जैसे type questions अभी आ रहे, जैसे आपके election based question हो गए, ठीक है, और भी कुछ questions है, जो important questions है, जो कि पुरान ने पूछे जाते थ से आ ले, क्योंकि SSC के पास सवान तो है, नहीं, पूछेगा क्या, इसी जी, पहला है, प्रिवेर्सियर, प्रिवेर्सियर आपको करना नहां से है, क्या क्या करना है, अब प्रिवेर्सियर आपको सिर्फ 2018 से लेगे 22 तक नहीं करना है, जो thesis pattern है, करना उसको है, important है हो, लेकि सिर्फ उसको नहीं करना है, क्योंकि आप पहले उसको करना है, अब मैं चालता हूँ कि आप तो वह अज़ा पीसित है, flashback में जलते हैं, और flashback में जलते हैं, SSC के पुराने questions, ठीक है, उनको आपको करना है, उससे क्या होगा, सबसे बड़ी फाइदा होगी, practice, calculation boost, क्योंकि आप तीस question आपको करना है, math के और तीस question करना है, reasoning के एक टेंट है, तो आपको चेहिए calculation, calculation जितनी अच्छी होगी आपकी उतना अच्छा score करोगी, उसके लिए आपको कहीं कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, दो-तीन चीज़े करना है, त्यान से दिखिए, प 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, इसके लिए सबसे पढ़िये गताब है, किरल पब्लिकेशन की जो प्रीवेस एक लिए उसमें तो बहुत पुराना दिया हुआ है, जो कि आप बहुत तुरूंत कर लोगे 1999 से दिया है, लेकिन मैं स्पेशली रिक्मेंट करूँगा कि आप 2008-2009 से उस question को कई आप से, फाईदा के जाता है, उस kitab को कि सारे question लेक्र में जाए आपको, और उसके बार, उसमें कुछ questions repeat भी होते हैं, जैसके कोई question अब ही 10 पर लगाए होगा है, तो फश्चन को कई होता है, तो पर जो भी होता है reason हो जाता है, विए प्लिकेंट को आपको लेनी है, अ complete, समझ रहे हैं, total, calculation boost करने के लिए, practice करने के लिए, ठीक है, आपको एक इताब boost करने हैं, और कोई tension की बार नहीं है, साही questions, सब सची बात है, कि उनने थोरा समय करने के लिए, आपको इनने कोशन की बार नहीं है, तो आपको ब्रान कोशन को भी छोड़ना नहीं है, उनको साहथ मिलेके सर नहीं है, इसस के साहथ साहथ. अपको कौन से टीचर को फॉलो करना है, मैं इससे करते रहें तो जो questions hard होते हैं, जो tough questions होते हैं, आपको अच्छा solution वहां से मिल जाएगा, और अगर और आपको प्राक्टिस करने के लिए कोई किताम नहीं रही थी मैं ने रूंड़ा वहां किताब मिली है, इसमें ओनना है किताब उन्होंने बनाया है, एक किताब आ भी गया है मैंने बंगाया था, यह साहथ से सेीजर टायार टून प्राक्टिस वेसू इस से क्या होगा कि आपको ख़ोड़ासा ऐसा ऐसा ठाईब पाटर्न होगा और कमेंट में भी आप कर सकते हैं, मैं सारे कमेंट्स के एपलाई करता हूँ, चलिए, पड़ते रहेगे, सीजल क्रैक्ट करिए, और पिर आई लिए, साथ में इंजोई करेंगे, तब तो के लिए, नमस्कार, और इस पसीनी के लिए सौरी, क्योंकि आवार अच्छी या ऐसी झाट